हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है। आज हम फिर से शुरू करने जा रहे हैं एक और नई सीरीज जिसका नाम होने वाला है beginning as a city lord. Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं एक बंदा जो मॉडल वर्ल्ड के अंदर होता है और गेमिंग वगैरह कर रहा होता है बड़े ही आराम से और ईजीली, लेकिन अचानक से उसके पैर में इलेक्ट्रिसिटी मतलब जो करंट है वो लग जाता है, जिसके कारण उसकी जो पूरी लाइफ है वो चेंज हो जाती है। क्योंकि जैसे ही वो इलेक्ट्रिसिटी उसे लगती है तो वो मरता तो नहीं है, लेकिन उसकी जो लाइफ होती है वो उसमें बहुत ही ज़्यादा बदलाव वो आ जाता है। और फिर यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है किसी दूसरे वर्ल्ड की ओर। हम देखते हैं कि ये वर्ल्ड होता है, इसमें चारों ओर बहुत ही ज़्यादा ठंडी हवाएं चल रखी होती है और जो बर्फ़ होती है एकदम आयरन होता है उसकी जितनी कठोर है वो होती है। इसका मतलब कहने का तात्पर्य है यहाँ पे अभी जो सर्दी पड़ रही है वो बहुत ज़्यादा कड़ाके की पड़ रही है। और वहीं पे हम देखते हैं अपना जो मेन गेट होता है उसी रास्ते से है ना कहीं और जा रहा होता है, किसी रास्ते की ओर जा रहा होता है। और हम देखते हैं रास्ते के अंदर बहुत सारी जो डेड बॉडीज है वो पड़ी होती है, क्योंकि ये लोग भूख के कारण मर चुके होते हैं। और हमें बताया जाता है कि ये इस प्रकार का वर्ल्ड है जहाँ पर जो पीपल है वो मर सकते हैं अगर उनके पास प्रॉपरली है ना स्ट्रॉन्ग वैल्यू है या स्ट्रॉन्ग ताकत है वो नहीं है अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। ये एक ऐसा वर्ल्ड है जिसका लो है वो अमीर लोगों के द्वारा चलता है। अगर आपको यहाँ पे सर्वाइव करना है तो आपके पास एक ही तरीका है कि आपको स्ट्रॉन्ग है वो होना होगा। और हम सामने की ओर देखते हैं एक लाजवाब सिटी को जहाँ के अंदर बहुत ही ज़्यादा हंसी खुशी का माहौल है वो होता है। हम देखते हैं ऊपर की ओर पता नहीं कुछ कोई बंदा उल्टी कर रहा होता है, कुछ बंदे रोमांस वो कर रहे होते हैं और कुछ बंदे स्ट्रीट के ऊपर फ्रूट्स वगैरह बेच रहे होते हैं और कुछ बंदे इसी प्रकार से अपनी अपनी ट्रेडिंग है वो कर रहे होते हैं। लेकिन अपना जो मेन कैरेक्टर फेंग होता है वो आगे की ओर बढ़ते जा रहा होता है। और यहाँ पे जो फेंग है वो बताता है कि मेरा नाम लियू फेंग है और मुझे ना इस वर्ल्ड के अंदर ट्रेवल करते हुए लगभग एक महीने से ऊपर हो गया है और मैंने लगभग इस एक महीने के अंदर बहुत सारे जो आइटम है अर्थ से खरीद करके इस दूसरे वर्ल्ड के अंदर सेल किए हैं, जिससे मेरे पास काफ़ी अच्छी मनी है वो हो चुकी है। लेकिन मेरे पास अभी भी ऐसा कोई पैलेस है वो नहीं है जहाँ पे मैं मैं अपना घर है उसे कह सकूँ, मतलब मेरे पास अपनी कोई खुद की जगह है वो नहीं है। लगता है अब समय आ चुका है तब मुझे सेटल डाउन है वो हो जाना चाहिए। और हम देखते हैं वो एक बार के अंदर आता है और बार की जो ओनर होता है उससे आकर के हाई हेलो करता है और वो बोलता है कि क्या तुम मुझे ये पहले से वो है ना सेल है वो कर सकती हो क्या। अब ये सुनने के बाद में वो जो लेडी होती है काफ़ी ज़्यादा हेजिटेट है वो करने लगती है और वो फैंग को देखते हुए कुछ ज़्यादा ही नर्वस वो होने लगती है और वो बोलते हैं कि तुम इस छोटी सी शॉप को वो खरीदना चाहते हो और यहाँ पे जहाँ पे जो बिजनेस है वो बहुत ही कम चलता है, मुझे लगता है तुम कोई मेंटली इल पर्सन हो। और अब ये सुनने के बाद में जो फैंग होता है वो सोचता है कि हाँ मैं बस है ना एक जगह ढूंढ रहा हूँ बस जिसे मैं अपना कह सकूँ, अगर ये जगह मेरे नाम पे हो जाएगी तो मैं यहाँ पे एक अच्छा सा होटल है वो खरीद लूँगा और इस होटल से बहुत सारी जो आमदनी है वो कमाऊंगा। और हम देखते हैं इसी प्रकार से जो बहस होती है थोड़ी लंबी चलती है और जो फैंग होता है उसे मनाने की कोशिश कर रहा होता है कि मैं ना इस जो होटल है उसे खरीदना चाहता हूँ तो मुझे बेच दो, मैं तुम्हारे ना इसके लिए एक्स्ट्रा पैसे वो दे सकता हूँ। और हम देखते हैं कि जो ओनर होती है वो बस मना पे मना की जा रही होती है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एक बंदे की एंट्री होती है जिसका नाम कार्टन होता है और ये एक किले का ना City Lord होता है या फिर ना लोड होता है उस किले का। तो वो बंदा आगे आता है और बोलता है कि तुम ऐसा क्यों नहीं करते, अब तुम इतना ज़्यादा पे है वो कर रहे हो तो, तो तुम तुम ना एक किले को ही है वो खरीद क्यों नहीं लेते मेरे दोस्त। और हम देखते हैं उसकी उसी के साथ में विश्वास नाम का लड़का है वो खड़ा होता है, वो इस कार्टर का ही लड़का होता है और वो भी कुछ ज़्यादा ही एटीट्यूड है वो दिखा रहा होता है। अब ये सुनने के बाद में जो फेंग होता है वो मन में सोचता है कि अरे यार ये लोग तो मेरे रेगुलर कस्टमर है जिनके साथ मैं बिजनेस है वो करता हूँ, अगर ये लोग मेरे को है ना कम कम अमाउंट के अंदर या फिर कम रुपए के अंदर मेरे को कैस्टल वो दे देते हैं तो ये कितनी ज़्यादा अच्छी बात वो रहेगी। तो जो फैंग होता है वो कार्टर से पूछता है कि आखिरकार आपने अपने खून से सींचे हुए कैस्टल को बेचने के बारे में विचार वो क्यों बनाया है, इसके पीछे बेचने का कोई कारण? तो हम देखते हैं यहाँ पे एक्टिंग करते हुए जो कार्टर है वो बोलता है कि मैं वैसे ही बहुत ज़्यादा बूढ़ा है वो हो चुका हूँ और जो मेरी आगे आने वाली पीढ़ी है वो इतनी कैपेबल नहीं है कि वो मेरी जो है ना वसीयत है उसको कैरी ऑन कर सके, उसको बढ़ा सके, इसलिए मुझे मजबूरी में अपनी जो जगह है वो सेल करनी पड़ रही है। मैं सोच रहा हूँ मैं बस अपनी जो टेरिटरी है उसे सेल कर दूँ और जा कर के अब बची हुई जो लाइफ है एक रिटायरमेंट के रूप में अच्छी जगह पर बिताऊँ। अब ये बहाना सुनने के बाद में जो फैंग होता है उसे विश्वास नहीं होता है इस बात के ऊपर और उसे कहीं ना कहीं डाउट होता है कि ये बंदा मेरे को ट्रिक करने की या चीट करने की कोशिश वो कर रहा है। फिर भी जो फैंग होता है वो बोलता है कि ठीक है चलो इन सब बातों को छोड़ो, आप तो ये बताइए कि आप अपना जो कैस्टल है और लैंड है वो कितनी जगह के अंदर बेच रहे हैं। तो हम देखते हैं कि है ना यहाँ पे जो कार्टर होता है काफ़ी अच्छी ब्राइट स्माइल देते हुए बोलता है कि बस सौ गोल्ड कॉइन के अंदर। अब हम देखते हैं उसने सौ गोल्ड कॉइन ऐसे बोलता बोला होता है जैसे बड़ी नॉर्मल बात है, लेकिन जैसे जो फैंग है ये बात सुनता है और बोलता है कि क्या तुम मुझे यहाँ पे लूटने के लिए आए हो, और वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज और गुस्से के साथ ये बात है ना कार्टर को बोलता है। लेकिन हम देखते हैं कि इसके पीछे की एक वजह भी है, क्योंकि जो सौ गोल्ड कॉइन है उसके अंदर आप लगभग चार लाख भेड़ें हैं उन्हें खरीद सकते हो, या फिर आप पाँच लाख गाय हैं उन्हें खरीद सकते हो, और बहुत सारी जो लड़कियां मतलब हाँ इस प्रकार से ऐशो आराम की जो ज़िंदगी है वो जी सकते हो। मतलब इसका सोचने का मतलब ये होता है सौ गोल्ड कॉइन में काफ़ी सारी लग्जरियस लाइफ है वो जी जा सकती है। मतलब यहाँ पे थोड़ा सा मुद्दे से फैंग है वो भटक चुका होता है और वो बोलता है कि नहीं मैं इनके द्वारा फूल है वो नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि मैं यहाँ पे कोई न्यू भी नहीं हूँ जो ये मेरे को है ना ऐसी दिन दहाड़े वो लूट लेंगे। तो हम देखते हैं ये सुनने के बाद में जो कार्टर है वो बोलता है कि एक्सपेंसिव क्या बात कर रहे हो यार, मैं आपको जो है ना City Lord होने का टाइटल है वो भी दे दूंगा, तो मुझे लगता है कि ये जो चीज़ है काफ़ी ज़्यादा सूटेबल है। तो हम देखते हैं कि जो है ना यहाँ पे फैंग होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं तुम मुझे चीट करने की कोशिश वो कर रहे हो। और हम देखते हैं कि सामने की ओर से अचानक से जो है ना कार्टर का लड़का होता है विश्वास यहाँ पे फैंग की गर्दन पे तलवार रख लेता है और एक डेविल लुक बनाते हुए बोलता है कि जो मेरे फादर है अपनी सिटी बेचने के लिए तैयार है, तो ये तुम्हारे लिए होनर की बात होनी चाहिए, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस ऑफर को रिफ्यूज़ करने की। और हम देखते हैं कि ये सीन देख करके यहाँ पे जो फैंग है उसे गुस्सा आने लगता है और बोलता है कि तुम क्या मुझे यहाँ पे फोर्स कर रहे हो इस सिटी को बाय करने के लिए। तो हम देखते हैं कि बीच में जो कार्टर है वो आकर के दोनों को शांत करने की कोशिश करता है और वो बोलता है कि क्लेम डाउन हो जाओ, क्लेम डाउन हो जाओ, हम तो बस है ना नेगोशिएशन है वो कर सकते हैं, हमारी जो बात है वो चलती रहेगी, जो यहाँ तक प्राइस की बात है तो हम उसे कम कर सकते हैं। तो तुम ही बताओ यंग मैन आखिरकार तुम कितना है ना अफोर्ड कर सकते हो हमारी सिटी को है ना खरीदने के लिए। तो हम देखते हैं यहाँ पे जो फैंग होता है वो कैजुअली बोलता है कि सौ गोल्ड कॉइन तो बहुत ही ज़्यादा है और मेरे पास इतने नहीं है, मैं तो मुश्किल से जो तीस गोल्ड कॉइन है वही है ना जो एक्सेप्ट है वो कर सकता हूँ, वही दे सकता हूँ। तो ये सुनने के बाद में हम देखते हैं जो कार्टर होता है तीस गोल्ड कॉइन के भी हाथों हाथ मान जाता है और बोलता है कि ये डील हुई, मैं ना इसके लिए तैयार हूँ। और हम देखते हैं जैसे ये बात यहाँ पे है ना फैंग सुनता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो बोलता है कि आखिरकार ये बंदा सिर्फ तीस गोल्ड कॉइन के अंदर मुझे अपना कैस्टल दे रहा है और अपना टाइटल भी दे रहा है, कहीं ये मुझे उल्लू तो नहीं बना रहा है। और उसे यहाँ पे संदेह वो होने लगता है। और फिर आगे जो कार्टर है वो बोलता है कि ये एक स्पेशल ऑफर है जो मैं तुम्हें दे सकता हूँ, क्योंकि हमारी पहले की जो बिजनेसशिप है, पार्टनरशिप है वो रही हुई है, हम लोगों ने एक दूसरे से बिजनेस किया है, इसलिए मैं तुम्हें इस, ये स्पेशल ऑफर है वो दे रहा हूँ।
तो हम देखते हैं जो फैंग है वो बोलता है कि एक्चुअली बात ऐसी है, मेरे पास अभी अभी है ना कोई भी मनी अवेलेबल नहीं है। तो ये सुनने के बाद में जो कार्टर मौके का इंतजार ही कर रहा होता है और वो बोलता है कि एक्चुअली तुम इसके बदले में मुझे अपना जो ट्रेजर है वो दे सकते हो। अब जैसे ये बात फैंग वो सुनता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, वो बोलता है अच्छा तो ये बंदा मेरे ट्रेजर के पीछे है। तो हम देखते हैं जो कार्टर है वो बोलता है कि है ना तुम है ना अपने पास में जो है ना क्रिस्टल ग्लास है वो दे सकते हो क्या? क्रिस्टल मतलब जो आर पार दिखने वाले जो पानी के गिलास होते हैं या कांच के गिलास होते हैं उनकी बातें कर रहा होता है। अब जैसे ही बात है ना ये फैंग सुनता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो मनी मन सोचता है अच्छा तो ये बंदा मेरे जो कांच के गिलास है उनके पीछे है, वाकई में ये बंदा बहुत ज़्यादा ग्रीडी है। तो जो फैंग है उन लोगों को बताने लगता है कि है ना मैं ये जो माल है जो क्रिस्टल गिलास है वो बहुत ही हज़ारों किलो लाखों किलोमीटर दूर से है ना ईस्ट की साइड से लेकर के आया हूँ और वहाँ का जो कंट्री है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और वहाँ की सबसे पॉपुलर शॉप से है ना मैं इस गिलास को लेकर के आया हूँ जहाँ पे बहुत ही महंगे महंगे गिलास है वो मिलते थे। और हमें बताया जाता है ये एक्चुअली अर्थ के अंदर टेलीपोर्ट होकर ये गया था और वहाँ पे सौ रुपये के है ना जो दस गिलास है वो मिल रहे थे, लेकिन हमें पता चलता है ये पचास रुपये के अंदर ही दस गिलास है वो लेकर के आया होता है। और वो बोलता है ये बड़े ही है ना महंगे गिलास थे और मेरे को सिर्फ पाँच ही मिल पाए इतनी दूर ट्रेवल करने के बाद और इतना इतना सारा पैसा खर्च करने के बाद में। और हम देखते हैं जैसे ये बात कार्टर और उसका बेटा सुनता है उसकी आंखें चमक के आती है और उनके मुंह में पानी आने लगता है कि वाकई में ये जो है ना ट्रेजर है ट्रेजर और ये बहुत ज़्यादा कीमती ट्रेजर होने वाला है। और वो जैसे एक कांच के गिलास को कांच के गिलास को बाहर निकाल देखता है और बोलता है कि वाकई में इस प्रकार का जो क्रिस्टल है मैंने ड्यूक के पैलेस के अंदर देखा था, लेकिन वो भी इतना ज़्यादा प्योर नहीं था। वाकई में ये जो चीज़ है जनरस चीज़ है और वाकई में असली जो ट्रेजर है कहलाने के लायक है। और इधर यहाँ पे जो फैंग है वो सोचता है वाकई में यार ये तो एक कांच के नॉर्मल गिलास है, लोग आकर इसे है ना ट्रेजर वो कैसे समझ सकते हैं। इस वर्ल्ड के जो लोग हैं उन्हें मूर्ख बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है, क्योंकि है ना मुझे तो एक बार इधर से जाना है उधर सामान लेकर के आना है और यहाँ पे हाई प्राइस के अंदर बेच देना है। वाकई में ये जो बिजनेस है कितना ज़्यादा ईजी है। और लेकिन दिक्कत की बात यह है कि मैं एक दिन के अंदर एक ही बार अर्थ के ऊपर जा करके आ सकता हूँ, एक ही बार मतलब ट्रेवल है वो कर सकता हूँ। और इधर हम देखते हैं कि जो कार्टर होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और वो बोलता है कि मेरे डियर फ्रेंड क्या तुम्हारे पास इस प्रकार के और भी रेयर ट्रेजर है क्या? और हम देखते हैं उसकी आंखों में सीधा जो लालच है वो दिखाई दे रहा होता है और इस प्रकार का ग्रीडीपन देख करके जो फैंग होता है वो भी एक पल के लिए सरप्राइज हो जाता है। और वो मनी में सोचता है कि यार ये जो बंदे हैं ये देखना चाहते हैं कि मेरे पास और भी कोई वैल्यूएबल चीज़ मौजूद है या नहीं। अगर इन बंदों ने मेरे पास जो जो चीज़ें वो देख ली तो ये पक्का मुझे मार करके वो सारी चीज़ें लेने की कोशिश वो करेंगे। जहाँ पे ये बंदा एक नॉर्मल कांच के गिलास को ट्रेजर वो समझ रहा है तो मुझे नहीं पता है कि आखिर ये बंदा जो मेरी बाकी चीज़ देखेगा तो उन्हें किस प्रकार का ट्रेजर वो समझेगा। तो हम देखते हैं वो अपने ना जो बॉक्स होता है उसके पास जाता है और बोलता है कि तुम अपनी आंखों से क्यों नहीं देख लेते इसके अंदर किस प्रकार के आइटम है, अगर तुम्हें इनमें से कोई भी आइटम पसंद आए तो तुम मुझे बता देना। और वो मन में सोचता है कि मुझे जल्द से जल्द इन सभी चीज़ों को हटाना होगा, वरना अगर इसने जो ये जो बाकी चीज़ देख ली होगी तो ये मेरे लिए जो खतरे की चीज़ है वो बन सकती है। फिर वो बॉक्स के ऊपर हाथ रखता है और अपनी जो स्किल होती है स्पेस स्टोरेज की उसका बॉक्स के अंदर यूज़ करते हैं। बाकी सभी जो आइटम होते हैं अंदर के अंदर सबसे अच्छे अच्छे उन्हें ना स्पेस स्टोरेज के अंदर कर देता है और सिर्फ दो ही जो मिट्टी के बर्तन होते हैं उन्हें छोड़ता है।
और वो जैसे अपना जो ट्रेजर बॉक्स ओपन करता है तो उसके अंदर वही दो मिट्टी के टूटे फूटे से जो बर्तन है वो नजर आते हैं। अब ये दिखाने के बाद में जो फैंग वो बोलता है कि यही है मेरे बचे हुए ट्रेजर। इन्हें देखने के बाद में जो कार्टर होता है काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड होता है और वो बोलता है कि बस यही है तुम्हारा और ट्रेजर नहीं है क्या, मतलब उसे ना इन चीज़ों को देखकर इतनी खुशी है वो नहीं हुई हुई थी है नहीं होती है। फिर हम देखते हैं वो तीनों ही एक बहुत ही अच्छे रास्ते के ऊपर निकल जाते हैं जहाँ पे चारों ओर काफ़ी अच्छी फसल खड़ी होती है। मतलब ये अपने कैस्टल की ओर जा रहा होता है जो अभी भी इसने खरीदा होता है और ये दोनों बंदे इसको स्कॉट कर रहे होते हैं जिस कैस्टल को इसने खरीदा होता है उस ओर। और इतनी अच्छी फसल को देख करके जो फैंग होता है वो बोलता है वाकई में यहाँ पे जो फसल होती है काफ़ी अच्छी होती है। और हम देखते हैं वो फाइनली जो है ना लोकेशन है वहाँ पे पहुँच जाते हैं और वहाँ पे पहुँच कर जो कार्टर होता है वो बोलता है कि मेरे डियर फ्रेंड अब तुम सामने की ओर देख सकते हो कि हम जो जियांग सिटी है वहाँ पे पहुँच चुके हैं। और हम देखते हैं फैंग जैसे सामने की ओर देखते हैं एक लाजवाब सा किला है और एक जो लाजवाब सी सिटी है वो नजर आती है वहाँ से। इसे देख करके तो उसका दिल है वो मोहित हो जाता है और वो बोलता है वाकई में जो मैंने पैसे खर्च किए हैं वो इस चीज़ के लिए ना ऐसा लग रहा है कि वर्थ ही है, मैंने ना कहीं पे वेस्ट है वो नहीं किए। तभी हम देखते हैं जो कार्टर होता है वो गलतफहमी दूर करते हुए बोलता है कि मेरे डियर फ्रेंड मुझे माफ़ करना, आप गलत देख रहे हैं, आपको लेफ्ट साइड के अंदर देखना है और इस तरफ चलना है। और हम देखते हैं कि वो एक चौराहे पे है ना आकर के टर्न लेना होता है और ये इस प्रकार की चीज़ देख करके जो है ना फैंग काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है और सामने की ओर उस सिटी को देखता है जिस सिटी को उसने खरीदा होता है तो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। और हम देखते हैं कार्टर बोलता है कि ये जो सामने की सिटी तुम्हें दिख रही है यही है ना हमारी जो जिंगयांग सिटी है। और हम देखते हैं कि वो कच्चे घरों की टूटी फूटी सी एक है ना नगरी होती है जिसे छोटा मोटा गाँव भी है वो प्रॉपरली नहीं बोला जा सकता। और उस सिटी का जो नेम बोर्ड होता है उसकी भी हालत बहुत ज़्यादा खर्चर होती है, घर भी टूटे फूटे होते हैं, दीवार टूटे फूटे होते हैं। और इसको देख कर ही बता सकते हैं कि ये सिटी तो कम और विलेज भी इसको कहना बड़ा ही ना दुर्भर काम होगा। लेकिन वो हिम्मत मार करके आगे की ओर बढ़ जाता है और वो अंदर ही अंदर रो रहा होता है और बोलता है मुझे इस बार लगा था कि मेरा जो लक है काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता मेरा जो लक है यहाँ पे अच्छा है वो होने वाला है। और वो इसी प्रकार से अंदर जो सिटी के है वो बढ़ने लगता है। और हम देखते हैं वो आसपास देखता है तो उस पूरे सिटी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। एक परिवार में एक जो छोटा बच्चा होता है वो बोलता है सिस्टर मुझे भूख लगी है। इसी प्रकार से बहुत सारे जो लोग होते हैं वहाँ भूखे बैठे होते हैं, कोई चिल्ला रहे होते हैं, कोई रो रहे होते हैं और कोई है ना इधर जो City Lord है यानी जो है ना कार्टर है उसे देख करके है ना बोलते हैं कि ये देखो वेम्पायर आ गया हमारा खून चूसने के लिए। कुछ बंदे भीख मांग रहे होते हैं कि खाने के लिए हमें कुछ दे दो, मतलब बहुत ही बुरी स्थिति इस सिटी की होती है। और हम देखते हैं कि वो आगे की ओर कंटिन्यूसली बढ़ रहे होते हैं, बढ़ रहे होते हैं और कुछ समय बाद में उस सिटी का जो बेल होता है या फिर जहाँ पे बंदों को गैदरिंग करने की जगह होती है वहाँ पे है ना जो बेल है वो बजने लगती है और सभी को गैदरिंग करने की जो सूचना है वो मिल जाती है। मतलब बेल बजने का मतलब ये है सभी जो सिटी के लोग हैं उन्हें इकट्ठा होना होगा, कोई न्यू सूचना है वो आने वाली है। तो जो लोग हैं वो इकट्ठे होने के साथ ही हॉल लगने लग जाते हैं कि क्या फिर से हमारे ऊपर नए टैक्स लगने वाले हैं क्या, मुझे लगता है ये बंदा हमें आ रहे जो खून चूसने के बाद में भी हमारी जो हड्डियाँ हैं उन्हें भी निचोड़ने वाला है। एक बंदा बोलता है कि ये जो वेम्पायर है पता नहीं जितनी बार भी अनाउंसमेंट करता है बेकार ही अनाउंसमेंट करता है। तो इधर हम देखते हैं जो कार्टर होता है वो बोलता है कि मेरे डियर लोगों, आज से मैं अपना जो बेरोन होने का, City Lord होने का जो टाइटल है वो यहाँ पे जो ल्यू फेंग है उसे हैंड ओवर करता हूँ। आज से यही आपके नए City Lord है और ये कैस्टल इन्हीं से अब बिलोंग है वो करेगा, वो करता है। और हम देखते हैं कि जो फेंग होता है सारी सिचुएशन को समझने की कोशिश वो कर रहा होता है। अब ये बात जैसे है ना वहाँ की पब्लिक सुनती है उनके अंदर बीच में कन्वर्सेशन स्टार्ट हो जाती है कि मैं उम्मीद करती हूँ कि जो नया हमारा City Lord बना है या फिर जो बेरोन बना है वो अब जो नए टैक्सेस है वो हम पे नहीं लगाएगा। तो एक जो बंदा है वो गुस्सा करते हुए बोलता है कि भूल जाओ इस बारे में, मुझे लगता है ये जो नया बंदा है ये भी है ना वेम्पायर है वो बनने वाला है और हमारा जो खून है वो चूसने वाला है। और इधर जो कार्टर को देखते हैं वो है ना फेंग को बोलता है कि अब मेरे नए कैस्टल के मालिक ये जो सिटी है आपसे बिलोंग करती है और मैं यहाँ से अपनी जाने की अनुमति है वो पाना चाहता हूँ और ये मेरा प्लेजर होगा कि मैंने आपको ये जो कैस्टल है वो सौंपा और मैं उम्मीद करता हूँ भविष्य के अंदर आप इसे काफ़ी अच्छे से डेवलप है वो करेंगे। तो हम देखते हैं कि जो है ना यहाँ पे फेंग होता है नीचे की ओर पब्लिक को देखता है और उन सभी को हेलो है वो बोलता है काफ़ी अच्छी स्माइल के साथ और कुछ स्पीच देने की कोशिश कर रहा होता है कि आज से मैं है ना इस सिटी का है ना इस कैस्टल का City Lord है या फिर इस सिटी का है ना City Lord है वो बन जाऊँगा। लेकिन हम देखते हैं जो जनता है वो भड़की होती है और बोलते हैं वेम्पायर आउट, वेम्पायर आउट, तुम भी अब नए वेम्पायर होने वाले हो और हमारी जो मनी है उसे खून की तरह जो वेम्पायर चूसता है उसी तरह चूसने वाले हो। और हम देखते हैं एक बंदा पत्थर उठा करके यहाँ पे फेंग को मारने की कोशिश वो करता है और जिसे है ना जो फेंग टाइम पे डोज है वो कर लेता है। इसी प्रकार से पूरी पब्लिक वो भड़क जाती है और बोलती है ये तो वेम्पायर है, vampire down, vampire down, fight the beast, मतलब मारो इस बंदे को, कुटाई करो। और हम देखते हैं इस प्रकार का व्यवहार देख करके जो फेंग होता है काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाता है और डर जाता है और वो बोलता है कि अब मुझे है ना इस चीज़ में कोई भी आश्चर्य वो नहीं हो रहा कि आखिरकार इतने लोअर प्राइस के अंदर ये बंदा अपनी जो सिटी है वो कैसे बेच सकता है। और हम देखते हैं इसी प्रकार से जो पूरी पब्लिक होती है बहुत ज़्यादा इनपेशेंट वो हो जाती है और City Lord के खिलाफ नारेबाजी वो करने लग जाती है। और यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है जो कार्टर होता है उसके ऊपर। हम देखते हैं जो कार्टर वो गुस्सा करते हुए बोलता है कि आखिरकार तुम है ना इतनी बुरी तरह से इंजर्ड है वो कैसे हो गए, वो भी आखिरकार ना एक सात दिनों से भूखी एक लड़की से। और हम देखते हैं कि इधर जो सामने की ओर जो बंदे होते हैं वो बोलते हैं कि हमने इमेजिन भी नहीं किया था कि वो लड़की इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो होगी। तो हम देखते हैं कि उन बंदों की हालत बहुत ज़्यादा बुरी होती है और हमें पता चलता है कि सात दिनों से भूखी एक लड़की ने इन सभी की पिटाई वो कर दी है। और वो वो आगे बताते हैं कि वो लड़की बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जिसे हम टैकल वो नहीं कर सकते थे। तो ये सुनने के बाद में यहाँ पे जो कार्टर होता है उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन उसके दिमाग में तभी एक आइडिया आता है। वो अपने घोड़े पे जाते हुए ना जो City Lord है उसे आवाज़ देता है और बोलता है City Lord फेंग। और हम देखते हैं ये सुनने के बाद फेंग भी उधर सुनता है और वो बहुत ही अच्छा जो स्माइल है वो बनाते हुए बोलता है कि मैंने आपके लिए एक बहुत ही अच्छा गिफ्ट है ना किस जो कैस्टल है उसके डंजन यानी जो जेल है उसके अंदर छोटा है। और हम देखते हैं ये सुनने के बाद जो फेंग है वो सरप्राइज होता है, क्या मेरे लिए वो भी गिफ्ट छोड़ता है, वो भी डंजन के अंदर आकर वो क्या है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे जो कार्टर है वो बोलता है कि आपको जल्दी करनी चाहिए, अगर आप जल्दी टाइम के कैस्टल की जो जो जेल है उसके अंदर नहीं जाएंगे तो मुझे लगता है कि कुछ समय के अंदर आपका पूरा का पूरा जो कैस्टल वो डिस्ट्रॉय हो सकता है उस बंदे के कारण। और हम देखते हैं जैसे ये बात फेंग सुनता है वो जोर से चिल्लाता है और बोलता है क्या मेरा पूरा का पूरा कैस्टल डिस्ट्रॉय हो सकता है और उसके पूरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, भाई अभी भी उसने कैस्टल लिया और वही डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो फिर क्या मतलब इतने पैसे खर्च करने का। तो वो भागते हुए ना अपने जो कैस्टल है उसमें जाने लगता है ताकि वो डंजन में जाके देख सके किस प्रकार का जो गिफ्ट है वहाँ पे पड़ा है और किस प्रकार का गिफ्ट जो कार्टर है उसने तैयार करके छोड़ा है अपने फैंग के लिए। और हम देखते हैं फाइनली जो फैंग है वो डंजन यानी जो जेल है उसके अंदर आ जाता है और वहाँ पे अपने उसने अपनी जो टॉर्च है वो चा, चालू कर रखी होती है और वो सोचता है कि आखिर इस प्रकार की जो नई जैसी जगह के अंदर मैं अपना जो गिफ्ट है वो कैसे ढूंढ सकता हूँ, आखिर वो चीज़ है कहाँ पे। और हम देखते हैं सामने की जो जेल होती है उसके अंदर वो आवाज़ लगाता है क्या यहाँ पे कोई है क्या, और वो सामने की ओर देखने की कोशिश करता है लेकिन उसे कोई भी दिखाई वो नहीं देता। और वो देखता है उस जेल के ऊपर लॉक वो लगा है तो उसे खोलने की कोशिश करता है और जांचने की कोशिश करता है। उससे पहले ही पूरी पूरी जो सलाखें होती है वो अपनी दीवार के अंदर से निकल जाती है। इसे देख करके फैंग भी एक पल के लिए काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और उसकी आंखें फट करके बाहर आ जाती है और बोलता है ये चीज़ तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस है वो होने वाली है, तो मुझे फटाफट पीछे हटना होगा, पहले लेफ्ट फिर राइट, और इस प्रकार से स्ट्रेटेजी का पीछा करते हुए वो पीछे आ जाता है और सेफ हो जाता है। ये देखते हुए वो अपनी बड़ाइयाँ ठोकने लगता है कि मुझे पता था यहाँ पे खतरा है और ये जो चीज़ छोटी मोटी चीज़ें हैं मुझे इस प्रकार से हिट है वो नहीं कर सकती है। इसी प्रकार से वो अपने बड़ाइयाँ ठोक रहा होता है और वो जो जेल होती है उसका गेट नीचे की ओर आकर गिरने लगता है और लास्ट मोमेंट के ऊपर फैंग वो देखता है और उसे खतरे का महसूस होता है क्योंकि वो जो जेल की सलाखें होती है वो सीधा आकर के फैंग के पैर पर करती है, जिसके कारण वहाँ से उसके मुंह से बहुत ही तेज चीखों की आवाज़ निकलती है क्योंकि उसके पैर के ऊपर बहुत ही बुरी चोटें वो लगी होती है। लेकिन वो फिर भी हिम्मत करे कैसे से रोते हुए ना उस जेल के अंदर आगे की ओर बढ़ जाता है और वो बोलता है यार ये चीज़ तो बहुत ज़्यादा दर्द कर रही है लेकिन मुझे पहले उस गिफ्ट को देखना होगा। और हम देखते हैं वो सामने की ओर देखता है तो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है क्योंकि उसे सामने की ओर एक है ना लड़की दिखाई देती है जिसके कान होते हैं और साथ साथ उसके पूंछ होती है। अब इस प्रकार के है ना प्राणी को देख करके वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो बोलता है कि क्या ये है ना किसी प्रकार की कैट वुमेन है क्या, क्या इस वर्ल्ड में जो ऑर्क वगैरह है वो इस वर्ल्ड के अंदर एग्जिस्ट है वो करते हैं क्या, ये रियलिटी है क्या। तो हम देखते हैं कि वो उसके पास जाता है और उसे जगाने की कोशिश करता है और बोलता है कि हे तुम उठ सकती हो क्या, क्या तुम मरी हुई हो कि तुम जिंदा हो, और उसे हिलाने की कोशिश वो करता है। और हम देखते हैं कि जो वो लड़की होती है वो पानी पानी बोल रही होती है। तो ये सुनने के बाद में जो यहाँ पे फैंग वो सोचता है लगता है ये जो लड़की है यही जो गिफ्ट है जो कार्टर ने मेरे लिए प्रिपेयर किया है और जिसकी वो बात कर रहा था, मुझे लगता है कि इसे मुझे मरने है वो नहीं देना चाहिए और इसे पीने के लिए कुछ देना चाहिए। तो वो अपने स्पेस स्टोरेज के अंदर है उसका यूज, स्पेस की जो ताकत का यूज करते हुए स्पेस स्टोरेज से कुछ सामान निकालने के बाद सोचता है और बोलता है कि आखिर मैं इसे ड्रिंक करने के लिए क्या दूँ, मुझे लगता है कि मुझे इसे ऐसे कोई एनर्जी ड्रिंक देनी चाहिए जिससे जल्दी रिकवर हो जाए, तो मुझे पता है कि इसे क्या देना चाहिए। और हम देखते हैं वहाँ पे बहुत सारे एनर्जी ड्रिंक पड़े होते हैं लेकिन वो वहाँ से सिर्फ निकालता है पानी की बोतल और पानी की बोतल निकाल करके उस ना कैट वुमेन को है ना वो पानी जो कैट गर्ल होती है उसे पानी पिलाने लगता है। और जैसे वो पानी पीती है वो होश के अंदर आ जाती है और जैसे वो होश के अंदर आती है जो पानी पिया होता है वो पूरा का पूरा फैंग के मुंह के ऊपर स्प्लिट है वो कर देती है, थूक देती है। और ये देख करके फैंग भी है ना अपना ऑकवर्ड चेहरा है वो बना लेता है और पानी गिरने के कारण उसकी आंखें बंद हो जाती है और देख नहीं पाता प्रॉपरली। और इसी का फायदा उठाते हुए जो कैट गर्ल होती है एक जो किक होती है सीधा जाकर के जो फेंग है उसके मुंह के ऊपर मारती है और हम देखते हैं कि जो फेंग होता है उसकी नाक से खून निकलता है किक पड़ने के कारण और सोचता है यार भलाई का तो जमाना नहीं है, मैंने इतना अच्छा काम किया फिर भी मेरे को ये सजा है वो मिल रही है। और हम देखते हैं कि वहाँ बड़ी स्पीड का यूज करते हुए कैट गर्ल कभी इधर कभी उधर जंप मारते हुए सीधा अटैक करने के लिए फिर से जो फेंग है उसके ऊपर आ जाती है और ऐसे लगता है कि अब तो है ना जो फेंग है उसका काम यहीं पे तमाम हो जाएगा। और ये देख करके जो फेंग है उसकी भी फटकर चौंसठ हो जाती है, भाई इसके चेहरे को देखो, इसको तो बिल्कुल अपनी नानी मानी सब याद आ गई होगी। और वो सोचता है कि अरे यार मैं जब पैदा हुआ था तब से लेकर के मैं अब इस लाइफ के अंदर फिर से मरने वाला हूँ, मुझे नहीं पता था कि यार मैं इतनी जल्दी मरने वाला हूँ। मेरे अलग अलग शौक थे और मैं अलग अलग प्रकार की ड्रीम देखा करता था। यार मेरी तो अभी तक शादी भी नहीं हुई है, मैं एक ब्यूटीफुल जो वाइफ वो चाहता था, साथ ही बहुत सारे जो बच्चे वो भी चाहता था और मेरी जो लाइफ है यहीं पे खत्म होने वाली है। लेकिन वो रियलाइज़ करता है कि उसके ऊपर अटैक है वो होना बंद हो गया है, क्योंकि जो वो कैट गर्ल थी वो वहीं पे बेहोश है वो हो चुकी थी, क्योंकि उसने शायद सात दिनों से खाना नहीं खाया इसलिए। और हम देखते हैं ये चीज़ देख करके वो थोड़ा रिलीफ है वो महसूस करता है और वो सोचता है कि चलो मैं फिर से बच गया, बाल बाल ही बच गया। और कुछ समय बाद में हम देखते हैं कि जो फेंग होता है वो जो मीना होती है उसे उठाकर अपने बिस्तर पर लेटा देता है और उसे देखकर बोलता है वाकई में यार इस गर्ल को देखो ये कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल है, लेकिन मेरे ये समझ में नहीं आ रहा कि इतनी सुंदर लड़की को आखिरकार जो कैद खाना है जो जेल है उसके अंदर क्यों ना कैद करके रखा गया होगा। और हम देखते हैं तभी जो मीना होती है सो, सोती सो रही होती है तभी भी उसके पेट से आवाज़ वो आ रही होती है। तो ये सुन सुनने के बाद में इधर जो फेंग वो सोचता है लगता है ये इसीलिए बेहोश है वो हो गई थी क्योंकि ये इसे बहुत ज़्यादा भूख वो लगी थी। फिर वो अपने स्पेस स्टोरेज होता है उसे ओपन करता है बोलता है लगता है मेरे पास यहाँ यहाँ पे ना चावल पड़े हुए थे स्पेस के अंदर, मुझे उसे ढूंढना होगा और उन चावल को बनाकर रेडी वो करना होगा। और हम देखते हैं तभी एक जो पेपर होता है वो उस स्पेस स्टोरेज के अंदर से बाहर निकल जाता है और उड़ते उड़ते बाहर की ओर निकल जाता है। और हम देखते हैं वो पेपर उड़ते उड़ते जो है ना विलेज होता है जो सिटी होती है उसमें है ना उड़ता जाता है आगे और फ्लाई करता जाता है और जाकर फाइनली एक जो ओल्ड मैन होता है उसके सिर में आगे लगता है। ओल्ड मैन बोलता है यार ये क्या है यार, ये यहाँ पे कहाँ से आया? और लेकिन वो जब जब नोट को ध्यान से पढ़ता है तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और सभी पब्लिक को इकट्ठा है वो करने लगता है और बोलता है कि सभी लोग जल्दी आओ यहाँ पे आकर देखो यहाँ इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है। और वो भीड़ को इकट्ठा करने लगता है। फिर यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है वापस से अपने फेंग की ओर। फेंग ने ना कुछ खाना है सूप वगैरह बनाया होता है यहाँ पे मीना के लिए और उसे ना बेहोशी की हालत में खिलाने लगता है। तो जो मीना है वो है ना स्वेलो है वो करने लगती है धीरे धीरे जो खाना है उसे, तो उसे भी होश है वो आने लगता है और बोलती है कि ये जो स्मेल है कितनी ज़्यादा अच्छी है, ये तो ऐसे लगता है जैसे राइस है उसका किसी ने सूप है वो बनाया है। और हम देखते हैं तभी जो मीना है उसकी आंखें वो खुल जाती है और सरप्राइज के साथ खड़ी बैठी हो जाती है और वो उधर फेंग की ओर देखती है और फेंग भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है कि अचानक से ये खड़ी हो गई, लगता है मुझसे फिर से अटैक करेगी। और हम देखते हैं कि वहाँ पे जो मीना है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती हुए बोलती है कि तुम तुम फिर से यहाँ से यहाँ पे यहाँ पे क्या कर रहे हो। और हम देखते हैं उसका गला वो पकड़ते बोलती है कि अब तुम मुझे सच सच बताओ आखिर तुमने मुझे किस प्रकार की जो पॉइजनस चीज़ है जहरीली चीज़ है वो खिलाई है, मुझे ईमानदारी से बताओ। और हम देखते हैं कि यहाँ पे जो मीना ने ना फेंग के ऊपर चढ़ाई है वो कर दी होती है। और हम देखते हैं फेंग को बोलने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ है वो होती है और बोलती है ये कुछ नहीं है, ये बस चावल के अंदर पानी उबाल कर दिया है, नॉर्मल चावल ही है। और हम देखते हैं कि वो भी उस सूप को देखने लगता है। और हम देखते हैं जो मीना है वो फेंग के कुछ ज़्यादा ही करीब होती है, इस कारण जो फेंग वो ब्लश वो करने लग जाता है और वो बोलता है कि वाकई में पहली बार मेरे पास में ना इतनी ज़्यादा नज़दीक कोई गर्ल है वो आई है।
और इधर हम देखते हैं जो मीना है उस खाने को देखती है तो वो खाना बड़ा ही चमचमा रहा होता है। इस देखकर बोलती है वाकई में यार ये तो चावल का सूप ही एक तरह का, इसके अंदर चावल बनाए हुए हैं और उसके मुंह में पानी लगता है और बोलती है कि जो इसकी स्मेल है काफ़ी अच्छी है, पर इसका मतलब ये जो खाना है बहुत ज़्यादा टेस्टी है वो बना होगा। लेकिन फिर वो अपने होश को संभालते बोलती है नहीं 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 यार मीना तुम ये क्या कर रही हो, अपने आप को है ना काम डाउन करो, आखिरकार ये जो इंसान ये ह्यूमन है, ये इतने दयालु इंसान है वो कैसे हो सकते हैं, मुझे भूलना नहीं चाहिए इन लोगों ने मेरे साथ क्या किया। वो इस प्रकार सोच रही होती है। तभी मीना के पेट से फिर से आवाज़ आती है तो वो बोलती है कि तुम सबसे पहले इस सूप का एक जो घूंट है वो लो। तो अब ये सुनने के बाद में जो फेंग होता है वो बोलता है कि एक घूंट, तुम्हारे कहने का मतलब है मैं इस डिश टेस्ट करके देखूँ। तो हम देखते हैं कि है ना वो यहाँ पे जो फेंग है वो उसका एक घूंट है वो लेता है, बोलता है वाकई में ये चीज़ बहुत ज़्यादा डिलीशियस है वो बनी है। तो हम देखते हैं जो मीना फिर से गुस्सा करते हुए बोलती है कि एक बड़ा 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 घूंट इसका लो, उसे एक बार और पियो। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे फेंग फिर से एक और घूंट है वो लेता है और बोलता है कि अगर मैंने इसे और ज़्यादा पिया तो ये पूरे से खत्म हो जाएगा, तुम इसका स्वाद है वो नहीं ले पाओगी। और मीना यहाँ पे ना मन ही मन निष्कर्ष वो निकालने लगती है कि अगर ये बंदा मुझे हर्ट करना चाहता तो अभी तक मुझे हर्ट कर चुका होता, लगता है इस खाने के अंदर कोई भी खराबी है वो नहीं है। फिर हम देखते हैं कि वहाँ पे वो फेंग को ऑर्डर देने लगती है, जाओ एक और बाउल लेके आओ, एक और बाउल लेकर के आओ, एक और बाउल लेकर के आओ। और इतने बाउल लाने के बाद में हम देखते हैं फेंग की हालत ख़राब है वो होती है और बोलती है, और वो फेंग यहाँ पे बोलता है क्या तुम ठीक हो। और इधर हम देखते हैं कि जो मीना है उसने दबा के प्लेट है वो खाई होती है, मतलब प्लेटों का एकदम पहाड़ लगा दिया होता है, इतना खाना उसने खाया होता है। और वो बोलती है फाइनली हाँ मैं पूरी तरह से फुल हूँ, लगता है सात आठ दिनों से भूखी थी और उसने सात आठ दिनों का एक साथ खाना है वो खाया है। और इतना सारा खाना खाता हुआ देख कर जो फेंग वो मन में सोचता है वाकई में यार ये बंदी तो बहुत ज़्यादा खाना है वो खाती है, ऐसे लगती है जैसे महीनों की भूखी हो। और इतना सरप्राइज, इतना ज़्यादा सरप्राइज देख करके इधर जो मीना है वो देखती है कि जो फेंग है उसे ही घूर रहा है और वो मन में सोचती है कि आखिरकार यहाँ पे क्या गलत है, ये जो इंसान है ये इतना ज़्यादा मेरे को घूर के क्यों देख रहा है, और मनी में ब्लश है वो करने लगती है। और हम देखते हैं वो बोलती है कि तुम इंसान कहीं के, अब तुम मुझे यहाँ से जाने दो वरना ये चीज़ तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होगी, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। अब ये सुनने के बाद में फेंग भी सोचता है अरे यार ये किस प्रकार की लड़की है, मैंने तो इसको है ना इसको है ना एकदम बिल्कुल अच्छी से केयर वो किया है, खाने के लिए भी दिया है, फिर भी ये मेरे ऊपर ही गुस्सा कर रही है। ये तो वही बात हो गई, जिस जिस थाली के अंदर खाओ उसी के अंदर छेद करो। फिर वो बोलता है कि तुम्हें यहाँ पे किसी ने भी है वो नहीं रोका, जो डोर है उस तरफ है, तुम बाहर जा सकती हो। और हम देखते हैं जो मीना है उधर गेट की तरफ बाहर जाने लगती है और वहाँ से जाने वाली होती है, तभी उसके है ना कुछ है ना आवाज़ बाहर की ओर सुनाई देती है। और हम देखते हैं कि यहाँ पे जो फेंग है वो बोलता है कि तुम्हें चिंता करने की जो, जो तुम्हें किसी प्रकार की कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है और तुम ये उम्मीद करना है कि तुम्हें भविष्य के अंदर कोई बुरे लोग फिर से ना कैप्चर कर लें। और हम देखते हैं कि जो मीना है वो पीछे की ओर पलटती है और बोलती है लगता है ये जो इंसान है जो बाकी जो नॉर्मल्स लोग होते हैं उनकी तरह नहीं है, उनसे डिफरेंट है। और हम देखते हैं कि यहाँ पे जो फेंग वो मोटिवेट करते हुए आंख मारते हुए बोलता है कि अब तुम आगे से अपना ध्यान वो रखना। और हम देखते हैं जो है ना मीना होती है यहाँ पे थोड़ी प्रकार से है ना जो टच हो जाती है फेंग की बातों से, वो फ्लट है वो हो जाती है और वो आगे की ओर जा रही होती है। तभी उससे ना कानों के अंदर कुछ हरकत होती है, मतलब कैट वुमेन होती है तो इसे दूर से काफ़ी सारी है ना अच्छी चीज़ें या फिर बुरी चीज़ें वो सुनी जाती है। तो हम देखते हैं कि वो फटाफट से है ना फेंग के ऊपर झपट्टा मारते बोलती है तुम झूठे कहीं के, तुमने बाहर मेरे ऊपर अम्बुस है ना वो, वो प्रिपेयर कर रखा है, तुमने सोचा कि मैं बाहर जाऊंगी और बाहर जाकर तुम मेरे ऊपर अटैक कर दोगे।
इस वीडियो को इतना ही रखेंगे और मुझे बताना कमेंट के अंदर ये वीडियो आपको कैसी लगी। और इसके मैं दो एपिसोड है और लाने वाला, दो वीडियो और है वो लाने वाला हूँ, टोटल तीन वीडियो लाऊंगा और उसका तीनों वीडियो देख करके मुझे बताना है कि आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है। और मैंने वोटिंग की थी तो उसके अंदर 82% लोगों ने बोला था इसे एक्सप्लेन करो, तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को ये सीरीज़ काफ़ी अच्छे से पसंद है वो आएगी। और मैं उस इसी उम्मीद के साथ इस है ना एपिसोड को है ना कंटिन्यू रखने के बारे में सोच रहा हूँ, क्योंकि इसके पाँच सौ प्लस चैप्टर है। अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो हम इसे काफ़ी लंबे समय तक कंटिन्यू कर सकते हैं और इसके सभी जो चैप्टर है वो कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि उनको मांगा है और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कहानी भी है। तो इसी के साथ इस एपिसोड करते हैं यहाँ पे खत्म, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तो तब तक के लिए बाय बाय।